आज बात करेंगे एक परपल कलर के एक साधारण सी औसधी की, देखने में साधारण है आपने सुना होगा, देखा भी होगा, वाट्स एक बहुत कॉमन समस्या हो गई है जिसमें जिसको दर्द होता है, पेन होता है वो ही उसकी पेन को जान सकता है, अनभव कर सकता है इसमें external growth हो जाती है डील जैसा गांट जैसा पढ़ जाता है और चलने में समझ्चा होती है बोडी की किसी भी अंग में हो सकता है यह जो प्लांट आप देख रहे हैं यह जंगलों में खेतों में बहुत कॉमन पाया जाता है लेकिन इसके गुणों के जानकरी के अभाव में हम इसको यूज नहीं कर पाते हैं इसको scarlet pimpernel भी कहते हैं और यह एनागेलिस अर्वंसिस के नाम से scientifically जाना जाता है प्राइमू लेसी फैमिली का है किसी विशेश प्रोपेगेशन टेक्निक की आप सकता है हमें जूर्थ नहीं है 1000 मेटर अब उसी लवल तक इसका देखने को मिलता है 25-60 cm तक इसकी हाइट हो जाती है इसके अंदर बहुत सारे कमिकल कंपाउंड पाय जाते हैं जैसे कि अब हम बात करेंगे इनके गुणों की इसका जो मदर टिंक्चर मार्किट में आता है वह एक्जिमा और स्किन प्रॉब्लम्स जो हम आपको बता रहे थे ोंते वाट्स उसके लिए दिया जाता है बहुत अच्छा है अपना कार्य करता है इसको जब हम पेस्ट बना लेते हैं लीव्स का पेस्ट बनाते हैं म्होंत की सम्स्या में आउसमें भी विशेश करता है जो क्या होता है कि इसका जब इस्तमाल करेंगे तो कॉला गोग समस्षा होती जसके अंदर जो साहिता stellt आउप करता हो कि सका आप करता है कि करता है दियुर्तिक करता है ड्रोप से जिसको हम जलोदर कहते हैं उसमें भी इसका विश्यस गुणकारी प्रभाव होता है अगर मैं साधान भासा में कहूं तो गौल ब्लेडर और लिवर की ड्रिसोडर की तो यह उसदी महान है ही इसके अलावा बहुत सारी एंटिफंगल और एंटिवारल एक्टिविटी इसके जो एंटिफंगल एक्टिविटी है वह ट्राइकुफाइटॉन कोलेक्टो ट्राइकम और केंडीडा माइक्रोपोर्म में भी बहुत अच्छे से अपना कारी करता है इंटिफंगल एक्टिविटी सो करता है कि मिद्रों आप अपने घरेलों जीवन में एनल जैसिक की फॉर्म में बहुत सारे घुटनों का दर्द हुआ है तो हम इंडो मिथासीन के इस्तेमाल करते हैं या नीमू स्लैड के इस्तेमाल करते हैं तो यह दोनों ही कॉक सब्सक्राइब करते हैं अगर सब्सक्राइब करता है जिससे उनके साइड इफेक्ट नहीं आ पाते हैं यह आप अपने जिमन में इस्तेमाल कर सकते हैं अब इसका जो गुणकारी प्रभाव है अगर क्योंकि यह खेतों में साधान रूप से देखा गया है अगर इसका ज्यादा सेवन करते हैं पांच ग्राम पर केजी बोडी वीट से अगर ज्यादा सेवन करते हैं तो देखाए गय इसका आप ड्राइप बना के रख सकते हैं अवसकता अनुसार आप इसको डिकॉक्षन बना के सिवन कर सकते हैं यह वंडरफूल ब्लेट इनर का भी कार्य करता है अधिक तर्जो मार्केट में लोग जानते हैं कि हम दालचीनी ले लेंगे अधिय पत्र ले इक भी न्re लेकिन-वो शिफ्रे देखी वरिधस प्रिकृतर होती है बड़ी गर्म होती है उनको आप गर्मियों में यूler चाहिए कर सकते हैं लेकिन यह जो प्लांट हैं दोनों यह और इससे पहले जो हमने डाला था वो किसी भी मोसम में इस्तमाल किये जा सकते हैं लेकिन इनको हमें ड्राई पाउडर की फॉर्म में बना कर रख सकते हैं आप उसकी जो ग्रीन टी बना कर अगर लेंगे तो यह एक्जीमा केटरेक्ट और स्किन पर होने वाले वाट्स इन सब में एक कप चाहे या फिर उसको आप ग्रीन टी कहिए चाह उसका डिकॉक्शन कहिए बना के मौर्णिंग में एक बाती लिजे सारी समस्चाओं को आसानी स नहराकरण करता है इस परकार से आपका स्वास्त समर्धन में साहता करेगा आप अपने पाई जाने वाली वनस्पतियों को जानेंगे पैचानेंगे और उनका उप्योग करेंगे आसा करता हूं कि आप यह जो जानकारी है अपने साथियों के साथ सेर करेंगे सांजा करेंग ताकि वो भी इसका पायदा उठा सके आप सबी का धन्यवाद परणाओ